Hello friends, आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं manforce 50 mg tablet और manforce 100 mg tablet के बारे में, जो कि आपको पहले कौन सी टेबलेट लेनी है। अगर आप पहली बार अगर टेबलेट का इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए कौन सी टेबलेट अच्छी होगी, इन सभी के बारे में मैं आज बताऊंगा। तो इसलिए आप वीडियो को पूरी अंत तक देखें ताकि आपको समझ में आ सके जो आप पहली बार इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए सबसे अच्छा कौन सा रहेगा। तो इन सभी के बारे में मैं आज बताऊंगा। तो सबसे पहले बात करते हैं manforce 50 mg tablet के बारे में। manforce 50 mg tablet को मैनकाइंड कंपनी बनाती है और इसकी कंपोजिशन की बात की जाए तो आप यहाँ देख सकते हैं सिल्डेनाफिल 50 mg है। आपको 9 टेबलेट दो सौ संतानवे रुपये में मिलते हैं और ये टेबलेट आपको इस प्रकार देखने को मिलते हैं। आइए हम manforce 100 mg tablet के बारे में हम बात कर लेते हैं। manforce 100 mg tablet को भी मैनकाइंड कंपनी बनाती है और इसकी कंपोजिशन की बात की जाए तो आप यहाँ देख सकते हैं सिल्डेनाफिल 100 mg है और manforce 50 mg में आप देख सकते हैं सिल्डेनाफिल 50 mg देखने को मिलते हैं। सिर्फ इतना ही फर्क है और कुछ नहीं, ठीक है। और इसकी प्राइस की बात की जाए तो आप यहाँ देख सकते हैं ये आपको दो सौ पचपन रुपये में मिलेंगे, जो कि आपको ये चार टेबलेट का रेट है। ये टेबलेट आपको इस प्रकार देखने को मिलते हैं। दोनों टेबलेट का यूज जो है सेम है, आप सेम बीमारी में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इस टेबलेट का इस्तेमाल नपुंसकता के इलाज के लिए किया जाता है। ये दवा आपके पेनिस में ब्लड सर्कुलेशन तेजी से बढ़ा देता है। उस स्थिति में पेनिस में तनाव बढ़ जाता है। ये तनाव मिनिमम चार घंटे से लेकर छः घंटे तक ज्यादा तनाव रहने के कारण लिंग खारा रहता है। इसके बाद इसका असर 12 से 24 घंटे तक रहता है, लेकिन 50 mg में थोड़ा सा असर आपको कम देखने को मिलेंगे। इस टेबलेट का इस्तेमाल अपने पार्टनर को संतुष्ट करने के लिए किया जाता है। यदि आपका पार्टनर आपसे संतुष्ट न हो तो आप उस स्थिति में आप अपने पार्टनर को संतुष्ट करने के लिए इस टेबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको अपने पार्टनर के प्रति सेक्स करने की क्षमता कम हो तो उस स्थिति में आप अपने अंदर सेक्स करने की क्षमता को बढ़ा सकते हैं ये टेबलेट को लेकर। ये सब इन टेबलेट की यूज हो गई। आइए इसकी हम डोज के बारे में हम बात कर लेते हैं। ये टेबलेट आपको सेक्स करने से 40 मिनट से लेकर एक घंटे पहले लेनी है, वो भी आपको ताज़ा पानी के साथ लेनी है। ये टेबलेट आपको गर्म पानी के साथ नहीं खानी है। इस टेबलेट का इस्तेमाल आपको डेली नहीं लेनी है। इस टेबलेट को आपको ज़रूरत पड़ने पर ही इसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
ये टेबलेट सिर्फ आपको सेक्स करने से पहले ही इसका इस्तेमाल करना है। इसकी साइड इफेक्ट की बात की जाए तो ज़्यादातर सर दर्द होना, जी मिचलाना, चक्कर आना, अपच होना, उल्टी होना, पेट खराब हो जाना, ये सब कुछ साइड इफेक्ट देखने को मिलता है। लेकिन सबसे ज़्यादा साइड इफेक्ट आपको सर दर्द देखने को मिलता है। अगर आपको टेबलेट खाने के बाद 24 घंटे के अंदर सर में दर्द रहता है और ठीक हो जाता है तो ये आपको नॉर्मल साइड इफेक्ट देखने को मिलता है। इसमें आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। अगर आपको 24 घंटे के बाद अगर सर में दर्द होती है तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं। और इस टेबलेट की साइड इफेक्ट ये भी ज़्यादा देखने को मिलता है, कभी काल आपको धुंधलापन नजर आती है। अगर आपको इसमें से कोई भी साइड इफेक्ट मात्र 24 घंटे के अंदर ही देखने को मिलते हैं, उसके बाद आपको नॉर्मल देखने को हो जाता है। अगर दोनों की तुलना की जाए तो manforce 50 mg और manforce 100 mg दोनों टेबलेट बेस्ट है। अगर आप पहली बार अगर इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए सबसे बेस्ट manforce 50 mg है। इससे क्या होता है, जो आपको आपके सर में हेडेक जो है ना कम होता है, यानी सर दर्द आपको कम मिलेंगे और इसकी साइड इफेक्ट बहुत कम देखने को मिलते हैं। और अगर आप डायरेक्ट manforce 100 mg लेते हैं तो आपको सबसे ज़्यादा इसमें सर दर्द देखने को मिलता है और इसकी साइड इफेक्ट ज़्यादा है और आपको ज़्यादा टेंशन लाइज हो जाइएगा। इसीलिए पहली बार अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आप manforce 50 mg इस्तेमाल करें और इसके बाद आपको ये सूट कर जाए तो आप manforce 100 mg भी ले सकते हैं। कुछ डिफरेंट देखने को मिलता नहीं है क्योंकि दोनों का काम सेम है, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप दोनों में से कोई सा भी ले सकते हैं। लेकिन पहली बार इस्तेमाल करते हैं तो मेरी राय है 50 mg ही ले। अगर manforce 50 mg और manforce 100 mg से संबंधित आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप मुझे कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। और हमारे चैनल पे आप पहली बार वीडियो को देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले आप तक पहुंचे।